रंग बिरंगे फ्रोग के पेर वाला तालाब बिंदिया नाम की एक लड़की अकेले ही अपने घर में हसी खुशी रहती थी बिंदिया अपने घर के बाहर कुछ सबजी के पोधे लगा रखी थी और उनी सबजीयों को बेच कर अपना घर चलाती थी एक दिन बिंदिया अपने घर की सफाई कर रही होती है तबी उसके घर के बाहर से परोस वाली औरत गुजर रही थी तबी वह औरत बिंदिया को देख कर अपने मन में सोचती है आज मेरे घर पे इतने सारे काम है और अनाज की बोरी भी बाहर ही रखी है मेरी बेटी तो अपने दोस्त के साथ बाहर घूमने गई है इसलिए आज का काम मैं इसी से करवा लेती हूँ वैसे भी ये तो बहुत ही बेवकुफ लड़की है कभी किसी का काम करने से मना नहीं करती है या सोचकर वो औरत बिंद्या के घर के अंदर जाती है और बिंद्या से बोलती है बिंद्या बेटी क्या कर रही हो कुछ नहीं काकी बस घर की सफाई कर रही हूँ बेटी दरसल आज मेरी तब्यो ठीक नहीं लग रही है और मेरी बेटी पढ़ाई करने के लिए कॉलेज गई हुई है और मेरे घर के बाहर अनाजकी कुछ बोड़ियां रखी हुई है तो तु मेरे कुछ अनाजकी बोड़ी उठा कर घर के अंदर रख दे ठीक है काकी, मैं घर के काम खत्म करके आती हूँ उसके बाद मैं आपका काम कर दूँगी इस तरह वो औरत बिन्दिया से जूट बोलकर अपना काम निकलवा लेती है गाउं का हर व्यक्ति बिन्दिया के भोलेपन का फाइदा उठाकर उससे काम करवाता था थोरी देर बाद बिन्दिया उस औरत के घर जाती है और सारी बोडिया उठाकर घर के अंदर रख देती है इसी तरह दिन गुजर रहे थे एक दिन बिन्दिया बाजार से घर का सामाल लेकर आ रही थी तब ही बिंदिया को देखकर उसी के गाउं का एक 8 साल का लड़का सोचता है लगता है बिंदिया दीदी अपने घर जा रही है मेरा स्कूल भी उनके घर के पास है इक काम करता हूँ मैं यहां गिर जाने का नाटक करता हूँ उसके बाद यह रिक्से में मुझे स्कूल तक छोड़ देगी और मैं अपने पैसे बचा कर उसका आईस क्रीम खाऊंगा वह लड़का बिलकुल वैसा ही करता है वह जमीन पर गिर जाने का नाटक करता है और जोर जोर से रोने लगता है है भगवान गिरने की वज़ा से मेरे पैरों में बहुत जोर दर्द हो रही है अब मैं स्कूल कैसे जाऊंगा कोई मेरी मदद करो उस लड़के को रोता देखकर बिंदिया उसके पास आती है क्या हुआ छोटू दीदी मुझे रास्ते में पत्थर से चोट लग गया और मैं गिर गया मैं बिल्कुल भी नहीं चल पा रहा हूँ आज मेरे स्कूल का एकजाम है इसलिए मुझे स्कूल जाना भी बहुत जरूरी है अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कैसे स्कूल तक अब जाओं छोटू इसमें परेसान होने वाली क्या बात है मैं तुम्हें रिक्से में तुम्हारे स्कूल तक छोड़ दूँगी और तुम पैसो की चिंता मत करो वह मैं दे दूँगी बिंदिया उस लड़के को उसकी स्कूल तक छोड़ देती है और वापस अपने घर चली जाती है बिंदिया को जाने के बाद वो लड़का सोचता है इसके जैसा बेकूप आप तक मैंने नहीं देखा इसलिए हर कोई इससे अपना काम निकलवा लेता है बिंदिया की अच्छाई को सब उसकी बेवकूफी समझते थे बिंदिया सबकी भलाई किया करती थी लेकिन कोई भी उसका परवा नहीं करता था गाउं का कोई भी बैक्ती उसका हाल चाल तक नहीं पूछता था सबकी मदद करने की वज़ा से बिंदिया को खुद की सबजी का खेती करने का समय ही नहीं मिल पाता था यहीं सब बिंदिया अपने कमरे में बैठ कर सोच रही होती है अरे मेरा आज का दिन भी जैसे तैसे चला गया कल मुझे अपने छोटे से खेत में काम करना ही होगा वैसे भी बारिस होने वाली है और मैं जल्दी ही अगर अपना काम सुरू नहीं की तो बारिस में मेरी खेतों की तहस नहस हो जाएगी अगर ऐसा ही चलता रहा तो फिर मैं अपना गुजारा कैसे कर पाऊंगी कल चाहे कुछ भी हो जाए मुझे खेतों का काम सुरू करना ही होगा या सब सोचकर बिन्द्या सो जाती है अगले दिन बिन्द्या सो कर उठी भी नहीं थी उससे पहले ही बहुत जोरों की बारी सोने लगती है पोरी देर बाद बिन्द्या उठी है और बारी सोता देखती है या सब देखकर बिन्द्या बहुत ही परसान हो जाती है अरे आज तो बहुत चोरों की बारी सो रही है आज भी मैं अपना काम सुरू नहीं कर पाऊंगी इतनी तेज बारी सो रही है पता नहीं कब तक बारिस रुकेगी यह सब देखकर बिंद्या बहुत उदास हो जाती है कई दिनों तक ऐसे ही बारिस होती रहती है जिसकी वज़से बिंद्या के छोटे से सब्जियों के खेत में बहुत सारा पानी जमा हो जाता है अगली सुबा जब बारिस रुकती है तब बिंद्या घर से बाहर निकलती है और वो देखती है कि उसकी सब्जी के पोधे बारिस की वज़से पूरी तरह से तहस नहस हो गई है यह सब देखकर बिंद्या बहुत रोने लगती है यह सब क्या हो गया? अब मैं अपना गुजारा कैसे करूँगी? सब कुछ ठीक होने में तो तीन से चार महिना लग जाएगा जब तक मैं अपना गुजारा कैसे करूँगी? घर का रासन भी खत्म होने वाला है और अब तो मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं बचे है एसे ही एक हपता बीच जाता है और बिंद्या को समझ नहीं आ रहा था कि अग वो क्या करे यहाँ तक कि घर का रासन भी खत्म हो गया था और उसके पास बिल्कुल भी पैसे नहीं बचे थे रासन खत्म हो गया है और मेरे पास पैसे भी नहीं है जब तक परोस वाली काकी से रासन के लिए कुछ पैसे मांग लाती हूँ मेरे पास जब होगा तब मैं उन्हें वापस कर दूँगी या सब सोचकर बिंद्या परोस वाली काकी के घर जाती है और उनसे बोलती है काकी आपको तो पता है ना बारिस की वज़े से मेरा बहुत नुकसान हो गया है अभी मेरे पास बिलकुल भी पैसे नहीं है और घर में खाने को रासन भी नहीं है इसलिए आप मुझे कुछ पैसे दे दीजिए जब मेरे पास पैसे हो जाएंगे तब मैं आपको लटा दूँगी अरे बेटी मेरे पास जो भी पैसे थे उसे मैं किसी जरुत के काम में लगा दी हूँ और बागी के पैसे तो बैंक में रखे हुए है तुम्हें तो पता ही है यहां से बैंक कितना दूर है और मेरी तबियत भी खराब है फिर तो मैं बैंक भी नहीं जा सकती इसलिए तुम किसी और से जाकर पैसे मांग लो मेरे पास अभी पैसे नहीं है यह सुनकर बिंदिया वहां से आ जाती है उसके बाद बिंदिया उस औरत के पास जाती है जिसने उससे अनाज की बोडिया उठवाई थी बिंदिया उस औरत से पैसे के लिए कहती है तब वह औरत कहती है अरे बिंदिया बेटा मेरे हातों में तो पैसे रुकते ही नहीं है पैसे का तो सारा हिसाब किताब मेरे पती ही रखते है तुझे तो मेरे घर के बारे में पता ही है तेरसे कुछ चुपा थोरी ना है बेटा मुझे माफ करना मैं तुम्हें पैसे नहीं दे पाऊंगी इसी तरह हर कोई बिन्या को मदद करने से मना कर देते हैं उदास ओकर बिन्या एक तालाब के किनारे जाकर बैठ जाती है और बोलती है मैं तो सबकी मदद करती हूँ लेकिन आज मुझे पैसो की जरुरत है तो किसी ने मेरी जरा सी भी मदद नहीं की लेकिन कोई बात नहीं एक न एक दिन सब कुछ ठीक हो ही जाएगा तभी बिंद्या की नजर तालाब के बीचो बीच बढ़ती है तालाब के बीचों बीच से तेज चमकदा रोसली आ रही थी अरे तालाब के बीचों बीच से ये रोसली कैसी आ रही है तब ये तालाब बोल पड़ता है बिंदिया बेटा अरे ये आवाज तालाब से आ रही है क्या तालाब भी बोल सकता है भला हाँ बिंदिया अगर चमतकारी तालाब हो तो वो बोल भी सकता है तुम मेरे अंदर आओ मैं तुम्हे कुछ देना चाहता हूँ यह सुनकर बिंदिया तालाब के अंदर छलांग लगाती है और उसे वहाँ पेर पर लगे हुए रंग बिरंगे फ्रोक नजर आती है यह सब देखकर बिंदिया चौक जाती है अरे वा यहां तो रंग बिरंगे फ्रोक का पेर है यह सब तो मैं पहली बार देख रही हूँ बिंदिया यह रंग बिरंगे फ्रोक का पेर है मैं तुम्हें इन रंग बिरंगे फ्रोक में से एक फ्रोक दे रहा हूँ ये फ्रोक तुमारी सारी इच्छा पूरी करेगा तालाब के इतना बोलते ही बिंद्या के हातों में रंग बिरंगे फ्रोक आ जाता है और बिंद्या बोलती है आपका बहुत भोध धन्यवाद तालाब जी वैसे भी मैं कुछ दिनों से बहुत ही परिसान थी और आपने मेरी मदद करके मेरी सारी परिसानी दूर कर दी उसके बाद बिंद्या तालाब में से बाहर आ जाती है बिंद्या अपने घर की तरफ जाही रही थी तब ही वह देखती है गरीब बूढ़ी अम्मा सरक के किनारे बैट कर रो रही है बिन्दिया उस गरीब बूढी अम्मा के पास जाती है और बोलती है क्या हूँ आम्मा आप इहां बैटकर क्यों रो रही हो बेटी मैं बहुत गरीब हूँ मेरी एक बेटी है मेरी बेटी के लिए एक बहुत ही अमीर घर से रिस्ता आया है लेकिन मेरे पास विल्कुल भी पैसे नहीं है मैं सादी में कुछ खर्च नहीं कर सकती इहां तक कि मैं उसे सादी में पहनने के लिए एक कपरे तक खरीद कर नहीं दे सकती हूँ अगर यह रिस्ता मेरे हाज से निकल गया तो सारी जिंदगी मेरी बेटी रोती रहेगी बिंदिया को उस गरीब बुड़ी अम्मा पर बहुत ही तरस आता है और वो अपना जादूई रंग बिरंगा फ्रॉक उस बुड़ी अम्मा को दे देती है अम्मा आप यह फ्रॉक रख लीजिए आप इस फ्रॉक से जो भी मांगोगी आपको वो सब मिल जाएगा और इस फ्रॉक की सहायता से आपकी बेटी के साधी में किसी भी चीज की कोई कमी नहीं होगी सुक्रिया बेटी भगवान तुमें हमेशा खुश रखे इतना बोलकर वो बोड़ी अम्मा वहाँ से चली जाती है और फिर बिंदिया भी अपने घर आ जाती है घर आते ही बिंदिया देखती है कि उसके बेट पर सुन्दर सा फ्रॉक रखा हुआ है अरे इस फ्रॉक को तो मैं उस तालाब के पेर पर लगा हुआ देखी थी फिर यह यहां कैसे आ गया तगे फ्रॉक में से आवाज आती है हाँ मैं वही फ्रॉक हूँ तुमने उस गरी बोड़ी अम्मा की मदद की इसलिए वह चमतकारी तालाब ने मुझे तुमारी मदद करने के लिए भेज दिया है या सुनकर बिंदिया बहुत ही खुस होती है बिंदिया उस रंग मिरंगे जादूई फ्रॉक से बहुत सारे पैसे मांग लेती है और बहुत बरी जमीन खरीदती है उसके बाद बिंदिया उस जमीन में गरीब बच्चों के लिए स्कूल भी बनवाती है अब मैं इस जमीन पर तरह तरह की खेती करूंगी और मैं खेत पर काम करने के लिए उन लोगों को रखूंगी जिनके पास कोई रोजगार नहीं है इससे उन्हें रोजगार भी मिल जाएगा और उनकी गरीबी भी दूर होगी बिंदिया गाउ के कुछ लोगों को अपने खेतों में काम दे देती है और उसका काम सुरू हो जाता है इस तरह सब कुछ ठीक हो जाता है और बिंदिया खुसी खुसी रहने लगती है तब इस सहर से एक अमीर लड़का गाउ आता है उसी बक्त बिंदिया गाउ की गरीब लोगों में कपड़े और कुछ खाने का सामान बाट रही थी बिंदिया को देखकर वो लड़का सोचता है अरे वाँ एक लड़की कितनी अच्छी है सहर में तो कोई भी लड़की अच्छी नहीं होती वो सब सिर्फ अपने बारे में ही सोचती है मगर मैंने अपनी लाइफ में पहली बार ऐसी लड़की देखी है जो अमीर होने के बाद भी बिलकुल भी घमंडी नहीं है और यह तो लोगों की मदद भी कर रही है मुझे ऐसे ही लड़की की तलास थी उसके बाद वो लड़का बिंदिया के पास जाता है और उससे बाते करने लगता है वो दोनों एक दूसरे से काफी देर तक बाते करते हैं हम दोनों काफी देर से बाते कर रहे हैं आपको जो कुछ भी गाओं के बारे में जानना था मैंने सब आपको बता दिया है अब मैं चलती हूँ हम दोनों एक दूसरे से इतनी देर बाते किये और अब तक हम दोस्त भी बन गए हैं तो क्या आप मुझे अपना फोन नमर दे सकती हो बिंदिया अपना फोन नमर उस लड़के को दे देती है उसके बाद से दोनों फोन पर लंबी लंबी बाते करने लग जाते हैं और कहीं न कहीं दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है मैं तुमसे साधी करने के लिए तयार हूँ लेकिन तुमारे घरवाले मुझे सुईकार तो करेंगे न बिंदिया उन्हें मैं पहले ही तुमारे बारे में बता चुगा हूँ और उन सब को भी तुम बहुत पसंदो और अब हम अगले महीने ही धूमधाम से साधी करेंगे उसके बाद बहुत ही धूमधाम से बिंदिया की साधी हो जाती है और फिर दोनों एक साथ उसी गाउं में खुसी खुसी रहने लग जाते हैं सौतेली मा और जादूई लेंगो का जादू सौनपुर गाउं में दिन दियाल अपनी बेटी गौरी के साथ रहता था गौरी जब साथ वर्सकी थी तभी उसकी मा का देहां ते गम्हिर बिमारी की वज़से हो गया था मा की मिर्चू के बाद गौरी एकदम अकेली हो गई थी वो हर वक्त अपनी मा को याद करके रोया करती थी दिन दियाल अपनी बेटी की देखवाल के लिए कावेरी नाम की महिला से दूसरी साथी कर लेता है कावेरी की पहले से ही एक बेटी होती है चंचल कावेरी ने दीन देया से साधी सिर्फ और सिर्फ उसकी दौलत के लिए किया था देखो कावेरी मैंने तुम से साधी सिर्फ अपनी बेटी की देखबाल करने के लिए किया है तो तुम उसे मा की कमी कभी महसूस मत होने देना मैंने तुम्हारे लिए अपनी आदी प्रोपटी तुम्हारे नाम कर दी है जिससे तुम्हें कभी भी किसी तरह की परेशानी नहीं होगी जी ये सब करने के क्या जरुरत थी आज से काविरी भी मेरी बेटी चंचल की तरह ही है मैं आपसे वादा करती हूँ मैं गोरी का बहुत अच्छे से ख्याल रखूंगी मुझे भी तुमसे यही उम्मीद है इतना बोलकर दीन दयाल वहां से चला जाता है अब तो बस देखते जाओ कैसे मैं तुम दोनों बाप बेटी को इस घर से निकाल कर बाहर फैकती हूँ मैं कोई पागल नहीं हूँ जो मुफ्त में यहां तुम दोनों बाप बेटी के सेवा करूंगी मैं तो यहां सिरुप तुम्हारे दोलत के लिए आई हूँ उस दिन से कावेरी दीन द्याल के सामने तो गौरी को प्यार करने का दिखावा करती और उसके जाते ही गौरी से घर का सारा काम करवाया करती थी गौरी बहुत ही सीधी और संसकारी लड़की थी इसलिए वो बिना कुछ बोले सब को चुप चाप सहती रहती थी वहीं चंचल अपनी मा के लाट प्यार की वज़े से कुछ जादा ही बिगर गई थी वो पूरे दिन स्वापिंग करती, कलब जाती और अपने आवारा दोस्तों के साथ भूमा करती थी वहीं गौरी पूरे दिन घर के कामों में लगी रहती थी एक दिन गौरी किचन में बरतन धो रही थी, तब ही अचानक से दिन द्याल घर आ जाता है और अपनी बेटी को इस तरह काम करता देख, वह गुस्चे से कावेरी के पास जाता है और बोलता है कावेरी, मैं क्या देख रहा हूँ, मेरी बेटी गोरी बरतन साप कर रही है और तुम यहां अराम से बैठ कर टीबी देख रही हो क्या मैंने तुम से साधी इसी दिन के लिए किया था, कि तुम मेरी बेटी से घर का सारा काम करवा हो हाँ तो क्या हो गया अरे लर्की जात है घर का काम नहीं करेगी तो और क्या करेगी अगर उसने बरतन धोई दिये तो इसमें बुरा ही क्या है का बेरी तुम सायद भूल रही हो कि मैंने तुम से साधी सिप अपनी बेटी के देख भाल के लिए ही किया था अगर आगे से मेरी बेटी से काम कराया तो अच्छा नहीं होगा अरे तो जाओ ना निकलो अपनी इस बेटी को लेकल मेरे घर से मैं भी कोई तुमारी नौकरानी नहीं हूँ जो तुम लोगों की सेवा करती फिरूँगी और ये मत बूलो ये घर मेरा है जब तुमने अपनी आधी प्रोपर्टी मेरे नाम की थी तब ही गलती से मैंने तुमसे तुमारी सारी प्रोपर्टी पर साइन करवा लिया था और अब इन सारे जायदात की मालकिन मैं हूँ और मैं चाहूँ तो आभी इसी वक्त तुम दोनों बाप बेटी को धक्के देकर इस घर से बाहर निकाल सकती हूँ इसलिए अगर आप दोनों बाप बेटी को इस घर में रहना है तो जैसा मैं कहती हूँ चुपचाप से वैसा ही करते रहो ये सब सुनकर दीन दयाल चुप हो जाता है और अपनी बेटी को अपनी आखों के सामने घर का सारा काम करते हुए देखता रहता है पर वो बहुत ही बेवस होता है वो कुछ भी नहीं कर सकता वो कुछ कर तो नहीं सकता था, लेकिन वो अंदर ही अंदर बहुत ही दुखी होता है, और वहां से चला जाता है, ऐसे ही दिन बीतने लगते हैं, एक दिन कावेरी और चंचल दोनों खाना खा रहे थे, अरो चंचल बेटो, अब तुम खाना क्यों नहीं खा रही हो, उफो मा, मैंने कितनी बार आप से कहा है, मुझे घर का ये बोरिंग सा खाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, आज मैं बाहर अपने दोस्तों के साथ ही डिनर कर ली थी, इसलिए मुझे अब भोग नहीं है, आप खालो, तबी गोरी वहां आती है, और बोलती है, मा, रसोई में थोड़ा भी खाना नहीं है, और मैंने आज सुबह से कुछ भी नहीं खाया, मा, क्या मैं चंचल की थाली में से थोड़ा सा खाना ले सकती हूँ, जब देखो हमारे खाने पर नजल गरा का रखती है, तुझे दिखाई नहीं देता, अभी हम दोनों मा बेटी खाना खाही र इसने का इंतजार करने लगती है, ये ले, खाले, हमने खाना खालिया है, अब तुभी इसे ले जाकर खाले, गौरी खुसी-खुसी उस बचे हुए खाने को ले जाकर खाना खालेती है, इसी तरह कुछ साल और बीच जाता है, गौरी बच्पन से ही सुन्दर और समझदार तो थी ही, बरी होने के बाद उसका चेहरा और भी जादा खिल जाता है, और वो बहुत ही खुबसूरत लगने लगती है, चंचल भी सुन्दर थी, लेकिन वो सौभाब से अपनी मा की तरह ही बहुत ही जादा घमंडी थी, चंचल भी अपनी मा के साथ मिलकर गौरी पर अत् पकवान बनवा देना, मेरे फ्रेंडों में मेरी नाक नहीं करने चाहिए, अरे बेटी, तु चिंता मत कर, सब अच्छे से हो जाएगा, तु बस अपने दोस्तों को बुला ले, कावेरी गौरी से बोलकर चंचल के दोस्तों के लिए बहुत सारा पकवान बनवाती है, साम को चंचल के सारे दोस्त उसके घर पर आते हैं, चंचल के उनी दोस्त में से एक लड़का था, जिसका नाम विवेक था, जिसे एक सिंपल और संसकारी लड़की की तलास थी, उसने जो चंचल के घर पर गौरी को देखा, तो उसे लगा, कि उसे जिस लड़की की बरसों से तला चंचल ये खुबसूरत लड़की कौन है कौन ये अरे ये पहन जी तो हमारे काम वाली नौकरानी कमला की बेटी है तुम इस पर ध्यान मत दो चलो पाटे इंजॉय करते हैं तुम कुछ खा क्यूं नहीं हो ये लो ये खाऊ वो सिट यार पहली बार कोई लड़की पसंद आई वो भी काम वाली की बेटी निकली मुझे हमेशा से ऐसी लड़की की तलास थी पर अपसोस पर ये काम वाली की बेटी निकली मेरे डेड़ इस रिष्टे के लिए कभी नहीं मानेंगे खेर कोई बात नहीं चंचल अब मैं चलता हूँ बाई बाई विवेक की बात सुनकर चंचल को बहुत ही हरानी होती है कि विवेक गोरी से साधी करना चाहता था वो ये बात अपनी मा को बताती है मा आपको पता है मेरा फ्रेंड विवेक गोरी से साधी करना चाहता है मा विवेक की सहर का सबसे बड़े बिजनसमेन का बेटा है और मैंने ऐसा होने ही नहीं दिया मैंने इस फड़ टीचर गोरी को इस घर की नौकरानी बता कर बात को वहीपर कर काटम कर दी कितने समझधार हो गई बिलकुल अपने माँ पर गई है एक दीन दीन डयाल कावेरी से कहता है कावेरी मेरे बैटी गोरी के से करवा लेकिन मैं तुम्हारी तुम्हारे पास अब भी कुछ बचा हुआ होगा तो उसे सारे पैसे अपनी बेटी नैना के लिए जोर कर रखी हूं मैं उसे गोरी की साधी में खर्च नहीं कर सकती मैं अपनी बेटी के साधी बहुत ही धुमदाम से करूंगी हाँ ठीक है कावेरी मैं अपनी बेटी की साधी के लिए तुमसे मैं कुछ भी नहीं लोगा गोरी की मा की आखरी निसानी उसके गैने रखे हुए हैं मैं उसी को बेच कर अपनी बेटी की साधी करूंगा इतना बोलकर दिन दयार वहां से चला जाता है बहुत ही जल्दी गोरी की साधी के दिन भी नजदीक आ जाता है गोरी बहुत ही खुश थी लेकिन कावेरी इतनी असानी से गोरी की साधी कहां होने देने वाली थी जो जेबर ग खुशी खुशी अपने कमरे में जाती है अब देखती हूं कैसे करता है अपनी बैटी के साधी बड़ा है अपनी बैटी के साधी करने वाला साधी करने के लिए सबसे जरूरी साधी के गाउन और गहने होते हैं और अब साधी के लिए गाउन ही नहीं आएगा तो साधी कैसे ह अगले दिन दिन देयाल खुसी खुसी गोड़ी से आकर कहता है बैटी चलो तैयार हो जाओ हमें तुमारी साधी के लिए गाउन भी खरीदने जाना है मैंने तुमारी मा की कुछ आखरी निसानी रख रखी है अब उसी को बेच कर जो पैसे मिलेंगे उसी से तुमारी साधी के गाउन और गहने बनवा लूँगा अब चलो बेटी दिन देयाल जैसे ही गहने लेने जाता है तो वो हैरान रह जाता है क्योंकि वहाँ पर कोई गहने ही नहीं होते हैं है भगवान सारे जेवर कहां चलेगे अगर जेवर नहीं मिले फिर मैं अपनी बेटी के लिए लेंगे कहां से लेकर आऊंगा परिशान होकर दिन देयाल अपनी बेटी गोरी को सारी बाते बताता है बेटा मुझे माफ कर दे जेवर कहीं नहीं मिल रहा है और तुमारी सोतेली मा तुमारी साधी में एक रुपए भी नहीं देना चाती पता नहीं अब तेरी साधी कैसे होगी गो को बहुत याद करती है मा आप मुझे इतने जल्दी छोर कर क्यों चली गई मा देखो ना आपके बिना मेरी साधी कैसे होगी मा वही दूर खरी बुड़ी ओरत काफी देर से गोरी को अकेले रोता देखकर उसके पास आती है और बोलती है बेटी मैं तुमें बहुत देर से देख रही हूँ तुम यहाँ अकेली बैट कर क्यों रो रही हो गोरी उस बुड़ी दादी को अपने सारी बाते बताती है सब सुनने के बाद वो बुड़ी ओरत कहती है बेटी तुम यही रुको मैं अभी आती हूँ इतना बोलकर वो बुड़ी अपनी जोपरी में जाती है और एक सुन्दर सा लेंगा लेकर वहाँ आती है और उस लेंगे को गोरी को देते हुए बोलती है बेटी यह लो तुम लेंगे के लिए दुखी हो ना इस लेंगे को तुम अपनी साधी वाले दिन पहन लेना और हाँ यह कोई मामली लेंगा नहीं बलकि जादुई लेंगा है तुम इस जादुई लेंगे से जो भी कुछ बोलोगी तुमें वो सब मिल जाएगा लो बेटी क्या? जादुई लेंगा? पर दादी आपके पास यह जादुई लेंगा कहां से आया? बेटी मैं जादुई दादी हूँ और मुझे इस स्वर से वर्दान प्राप्त है कि मैं चितने जरुत मंद लोगों की मदद करूँगी मेरी जादुई सक्तियां उतनी और जादा बढ़ेगी और तुम्हे इस वक्त इस लेंगे की ज़ादा जरुरत है इस लेंगे की वज़े से तुम्हे कभी किसी चीज की कोई कमे नहीं होगी बेटी अब अपने घर जाओ गोरी उस जादुई दादी का धन्यवाद कर उनसे वो जादुई लेंगा लेकर अपने घर आ जाती है घर आने के बाद गोरी अपने पिता दीन द्याल को सारी बाते बताती है यह सब सुनकर दीन द्याल भी बहुत खुस होता है बेटा उस दादी को भगवान का ही रूप समझो तभी तो वो इस समय आकर भगवान की तरह तुमारी मदद की गोरी का जल्दी ही सादी वाला दिन भी आ जाता है गोरी आज बहुत ही ज़्यादा खुस थी गोरी की सादी की सारी तयारिया बहुत ही अच्छे से होती है दीन द्याल की आँखे खुसी से नम थी वा खुसी खुसी अपनी बेटी को विदा करता है और इधर इतनी कोशिस करने के वावजूद भी उसकी सोतेली माओ और बहन सादी नहीं रोक पाते हैं और मुँ लटकाए हाथ मलते रह जाते हैं तो मेरे प्यारे दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी ये कहानी मुझे कमेंट करके जरूर बताए कहानी अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी सेयर करें और हाँ दोस्तों अगर आपने अब तक मेरे चैनल जादूई टीबी को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से निचे लाल बटन दबाकर अभी सस्क्राइब कर ले तो मिलती हो ऐसे ही फिर किसी नई मज़दार जादूई कहानी के साथ तब तक अपना ध्यान रखे बाई बाई दोस्तों